क्या हो अगर आईफोन को हैक कर लिया जाए और आपकी जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है उसको लीक कर दिया जाए और उसका मिसयूज कर दिया जाए। सो गाइस, मैं बात कर रहा हूँ आईफोन के हैक होने को लेकर के। जी हाँ गाइस, आपने बिल्कुल सही सुना, अब आईफोन को भी हैक किया जा सकता है, इसके ऑपरेटिंग सिस्टम को हैक किया जा सकता है। सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा उनकी एक एजेंसी है सी ई आर टी, जिन्होंने एक नोटिस जारी किया है जिसमें उन्होंने बताया कि आईफोन पे हैकर की नज़र है, जिससे कि आपके सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन, जितनी भी आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है, लाइक आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड या कोई बैंक डिटेल या कोई ऐसी फोटोज़ या वीडियोज़ जो काफ़ी सेंसिटिव है जिसके लीक होने पे आपको खतरा हो सकता है। तो गाइस, इन सब चीज़ों को देखते हुए सी ई आर टी ने एक नोटिस जारी किया है जिसमें उन्होंने बताया है आईफोन पे खतरा मंडरा रहा है, hackers की नज़र है आईफोन को लेकर के। सो गाइस, अगर आपके पास आईफोन है तो आपको भी सावधान हो जाना चाहिए। और मैं इस वीडियो में आखिर तक आपको इस वीडियो को देखना है जिसमें मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में देने वाला हूं और मैं आपको बताऊंगा अभी कैसे आप सेफ रह सकते हैं, कैसे अपने आप को अपडेट कर सकते हैं इन सब चीज़ों से और अपने आप को हैकर से बचा भी सकते हैं। अगर आप एक आईफोन यूजर हैं सो गाइस, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। अगर आप एक आईफोन यूजर है तो आपका सिस्टम हैक हो सकता है और आपकी इन्फॉर्मेशन लीक हो सकती है। इन सब से बचने के लिए सी ई आर टी द्वारा कहा गया है कि जितने भी पुराने आईफोन्स है गाइस, मैं आपको सबसे पहले बता दूं, जितने भी पुराने आईफोन है जिनका अपडेट अब नहीं आता है, उन सब स्मार्टफोन के लिए खतरा बना हुआ है, hackers की नज़र उन्हीं स्मार्टफोन पे है। क्योंकि जितने भी आईफोन होते हैं गाइस, उनमें जो जो अपडेट्स आते रहते हैं उन अपडेट्स का मतलब ही सिक्योरिटी को लेकर के होता है, ताकि hackers आपके फ़ोन को हैक ना कर पाए। लेकिन कुछ एक स्मार्टफोन है, कुछ एक आईफोन है जो बहुत पुराने हो चुके हैं, जिनका अपडेट आना भी बंद हो गया है, उन पे hackers की नज़र है, क्योंकि अब उनका अपडेट नहीं आते, उन वो सिक्योरिटी इन्हांस नहीं हो रही है, जिसकी वजह से उनको हैक करना काफ़ी आसान हो जाता है। सो गाइस, इसीलिए फ़ोन को अपडेट करते रहना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सी ई आर टी का कहना है कि आईफोन ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन आपको इन स्मार्टफोन में अपडेट कर लेना चाहिए, आप अपने आप को अपग्रेड कर लेना चाहिए। अगर आप आईफोन लवर है और आपको आईफोन ही रखना है तो आप ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन में से किसी एक को चुन सकते हैं, या इस सेगमेंट में आगे तक जा सकते हैं, बट इससे नीचे के सेगमेंट में आप ना जाएं तो बेटर रहेगा। अगर आपके पास आईफोन फाइव एस है, सिक्स है, सिक्स एस है, सो गाइस अभी अभी आईफोन ने इसके लिए भी अपडेट जारी कर दिया है, काफ़ी लंबे टाइम के बाद इसके लिए अपडेट जारी हुआ है। तो गाइस आप अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिए। लेकिन जितने भी पुराने आईफोन है, जो आईफोन लवर्स है लेकिन जिनके पास पुराने स्मार्टफोन है, आईफोन है, उनको इस चीज़ के लिए संभल के रहने की ज़रूरत है, क्योंकि उनके पास अपडेट्स तो आ नहीं रही है, तो सिक्योरिटी इन्हांस नहीं हो पा रही है, जिसकी वजह से जो भी उनके पास अपडेट है उसी में उनको चलाना पड़ रहा है आईफोन, और hackers उन्हीं को हैक कर पा रहे हैं।
सो गाइस, इसीलिए फ़ोन को अपडेट करना ज़रूरी है ताकि hackers की नज़र से उनकी उनसे दूरी बनाई रखी जा सके और आपका फ़ोन सेफ रह सके। इसीलिए नए नए पैचेज लगाए जाते हैं आईफोन में, नए नए अपडेट्स दिए जाते हैं जिससे कि आपका सॉफ्टवेयर अपडेट और उस पर सिक्योरिटी इन्हांस हो और hackers को मौका ना मिले आपके फ़ोन को हैक करने का। तो जितने भी पुराने स्मार्टफोन हैं, जितने भी आईफोन्स हैं गाइज, तो उनमें अपडेट आना अगर बंद हो गया है तो काफ़ी खतरे में है आपकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन। तो आपको जल्दी से अपने फ़ोन को अपग्रेड करना चाहिए और मेरा सजेशन यही है कि आपको आईफोन ट्वेल्व या इससे ऊपर के स्मार्टफोन में ही अपग्रेड करना है गाइज, इससे नीचे के स्मार्टफोन में आपको अपग्रेड नहीं करना है, क्योंकि ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन ये सभी स्मार्टफोन फाइव जी अनेबल्ड हैं। इससे नीचे के जितने भी स्मार्टफोन है गाइज वो फोर जी अनेबल्ड है, वो फाइव जी अनेबल्ड नहीं है। तो मेरा सजेशन यही है कि आप अपने आप को अपग्रेड कर लीजिए, अपने स्मार्टफोन का अपग्रेड कर लीजिए और उसे ट्वेल्व या इससे ऊपर के सेगमेंट में ही अपग्रेड कीजिए। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है आईफोन्स वालों के लिए, चाहे वो एंड्रॉयड यूजर भी है गाइस, तो सबके लिए ये इन्फॉर्मेशन एक जैसी है, कॉमन है, कॉमन सेंस वाली बात है। अपने फ़ोन को हमेशा अपडेट रखिएगा। आपके फ़ोन में अगर अपडेट्स आ रहे हैं गाइस तो उसे हमेशा टाइम टू टाइम अपडेट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि सिक्योरिटी इससे इन्हांस होती है और आप बेटर एक्सपीरियंस भी कर पाते हैं आईफोन को लेकर के। कई बार ये भी प्रॉब्लम आती है कि यार आईफोन काम करना कम काम कर रहा है या काफ़ी टाइम ले रहा है, आप स्लाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, अप डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं तो काफ़ी टाइम ले लेता है। तो गाइस इन सब चीज़ों को भी अपडेट के साथ सुधारा जा सकता है। तो अपडेट ज़रूर रहिए, अपडेट अपने फ़ोन को ज़रूर करिए और जिन फ़ोनों में अपडेट नहीं आ रहे हैं गाइस तो अपने आप को अपग्रेड कीजिए, नया स्मार्टफोन या कुछ नया, मतलब इससे ऊपर का स्मार्टफोन आप परचेज कर सकते हो। ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन में से कोई एक सिलेक्ट कर पाओगे या आने वाले कोई किसी भी स्मार्टफोन का आप परचेज कर पाओगे। Thank you so much guys आपके प्यार के लिए। ये इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देनी, I hope आपको अच्छी लगी हो। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। Thank you so much guys आपके प्यार के लिए। Thank you.